दोस्तों आज की वीडियो में हम Deep Water film के बारे में बताएंगे, जो फिल्म दो हज़ार बाईस में रिलीज हुई थी। फिल्म की शुरुआत में विक नाम का एक आदमी अपनी साइकिल से घूमकर वापस अपने घर आ रहा था। जब वह अपने घर पहुंचता है तो वहां उसकी वाइफ मलिंडा बैठकर उसे देख रही होती है। वीक उससे पूछता है कि क्या हुआ है, तो मेलिंडा उसे कहती है कुछ नहीं। स्टोरी में हम देखते हैं कि मेलिंडा और विक की एक छोटी बेटी भी है। फिर वो दोनों हस्बैंड एंड वाइफ एक पार्टी में जाने वाले थे, इसलिए वीक ने अपने बेटी का ख्याल रखने के लिए एक बेबी सिटर को बुलाया था। दूसरी तरफ मेलिंडा को पार्टी में क्या पहनना चाहिए ये सोच रही थी, तो विक उसकी मदद करने जाता है और मेलिंडा को शूज पहनाता है। फिर मेलिंडा विक को कहती है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, पर वीक उसे ज्यादा कुछ नहीं बोलता। इसके बाद वो दोनों पार्टी में जाने लगते हैं और वहां आते ही मेलिंडा एक लड़के से फ्लर्ट करना शुरू कर देती है। फिर मेलिंडा उसके साथ वहीं तोता भिड़ाने लगती है और उन्हें ये सब करते हुए विक खिड़की से देख रहा होता है। तभी विक के पास उसकी एक फ्रेंड आती है और उसको कहती है कि तुम्हारी वाइफ का उस लड़के के साथ अफेयर चल रहा है, इसलिए तुम्हें अपनी वाइफ का कुछ करना चाहिए। फिर वीक उसे बताता है कि वो उसकी लाइफ है और मैं उसकी लाइफ में इंटरफियर नहीं करना चाहता। पर कुछ देर बाद जब वह आदमी वहां अकेला होता है तभी विक उसके पास जाता है और उससे बात करता है। फिर वह आदमी विक को कहता है कि तुम्हें मेरी और तुम्हारी वाइफ की फ्रेंडशिप से बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं है, जो कि काफी अच्छी बात है। इस पर वीक उसे कहता है कि इस टाउन में मार्टिन नाम का एक आदमी रहता था जो मेरी वाइफ के बहुत करीब था, पर कुछ महीने पहले वो इस टाउन से गायब हो गया। अब ये सुनते ही वो आदमी उसे बोलता है कि तुम कहना क्या चाहते हो, क्या तुमने उस आदमी को मार दिया और तुम मुझे धमकी दे रहे हो, मुझे तुम्हारी बातों पर विश्वास नहीं है। फिर वीक उसे कहता है कि अगर तुम्हें विश्वास नहीं करना तो मत करो। अब ये सुनकर वह आदमी थोड़ा डर जाता है और वो उस पार्टी से जाने लगता है, लेकिन तभी मेलिंडा उसे जाते हुए देख लेती है, पर वह आदमी उसकी बात नहीं सुनता और वहां से चला जाता है। फिर घर जाते वक्त मेलिंडा विक से पूछती है कि क्या तुमने वह आदमी से बात की थी, पर इस पर वीक उसे कोई जवाब नहीं देता। फिर घर वापस आते ही मलिंडा बेबी सिटर के सामने ही अपने सारे कपड़े उतार देती है। वीक उसे ऐसा करने से मना करता है। फिर अगले दिन जब वीक अपनी बेटी को स्कूल छोड़ने जाता है तो वहां पर उसे उसकी एक फ्रेंड मिलती है। वो कहती है कि तुमने मर्डर भी कर दिया और मुझे बुलाया भी नहीं। दरअसल रात को वीक ने जो बात वह आदमी को कही थी वो बात अब पूरे टाउन में फैल गई थी। अब ये सुनकर वीक हंसने लगता है और कहता है कि मैं तो बस मजाक कर रहा था। फिर वीक जब वापस अपने घर पर आता है तो मलिंडा को भी वो बात पता चल चुकी थी और वो विक पर बहुत ज्यादा गुस्सा करने लगती है। मलिंडा विक को कहती है कि वो जोल मेरा फ्रेंड था, मैं उसे बहुत ज्यादा मिस करती हूँ, इसलिए अब तुम्हें उसे सॉरी बोलना होगा। इसके बाद रात को विक जोल को डिनर पर बुलाता है और उसे ड्रिंक देता है। वहां पर विक की बेटी भी होती है जो वीक से पूछती कि मॉम उस आदमी से इतना अच्छा बिहेव क्यों करती है। वीक की बेटी को भी जोल बिल्कुल पसंद नहीं था। इसके बाद जब सब साथ में डिनर करने लगते हैं तो जोल वीक का बना खाना नहीं खाता। फिर वे उसके लिए दूसरा खाना बनाता है और मलिंडा भी वही खाना खाती है। डिनर के बाद वीक अपनी बेटी के कमरे में जाता है।
और उसको कहानी सुनाने लगता है। फिर कहानी सुनाने के बाद जब वीक वापस नीचे आता है तो वो देखता है कि मलिंडा और जॉल साथ में मजे ले रहे थे। काम खत्म होने के बाद मिलिंडा विक को बोलती है कि मैं ड्रिंक लेने जा रही हूँ तो तुम थोड़ी देर जोल से बात करो। फिर वहाँ जोल वीक को कहता है कि क्या तुम मुझे सॉरी नहीं कहना चाहते, जिस पर वीक उसे कहता है कि मैं सॉरी क्यों कहूँ और मैंने उस मार्टिन को सच में हथौड़े से मारकर मर्डर करा था। इसके बाद वो जोल को कहता है कि तुम्हारी ऊपर आ गई है, तो जोल उसको कहता है कि मैंने तो नहीं मंगवाई, जिस पर वीक उसे कहता है कि मैंने तुम्हारे लिए मंगवाई है। अब जोल फिर यहाँ डर जाता है और वहाँ से भाग जाता है। अब अगले दिन हम वीक और मलिंडा को एक और पार्टी में देखते हैं। वहाँ पर वीक को उसका दोस्त मिलता है जो कि एक बुक राइटर था। वो वीक से पूछता है कि तुम क्या काम करते हो। वीक उसे बताता है कि मैं मिलिट्री में यूज होने वाली ड्रोन की चिप बनाता हूँ। ये सुनकर लियोनल उसे कहता है कि तुम्हारे ड्रोन से तो लोगों की जान ली जाती है, पर इस पर वीक उसे बोलता है कि ऐसा नहीं है, हम फूड डिलीवरी के लिए भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद जब सब लोग पार्टी में वहाँ डांस कर रहे थे तो वीक भी दोस्त की वाइफ के साथ डांस करने लगता है। वीक ऐसा अपनी वाइफ को जेलस फील कराने के लिए कर रहा था और वीक वैसे भी पार्टीज में डांस नहीं करता था। फिर घर आते वक्त मेलिंडा वीक से पूछती है कि क्या तुम्हें वो लड़की अच्छी लगी, क्योंकि मेलिंडा वो लड़की से जेलस हो रही थी और वो वीक को कहती है कि अगर तुमने मुझे चीट किया तो मैं तुम्हें मार दूंगी। फिर अगले दिन जब वो दोनों अपनी बेटी के पास जाते हैं जो खेल रही थी, तब वहां पर वीक को एक कॉल आता है और फोन में वो वीक को कहता है कि मेलिंडा ने एक तीन हजार डॉलर के चेक को कैश करवाने की रिक्वेस्ट डाली है। अब चेक जिस आदमी के नाम पर था उसके बारे में जानने पर वीक को पता चलता है कि उस आदमी का नाम रिक्की है और वो पियानो बजाता है। वो मलिंडा का रिक्की के साथ भी अफेयर शुरू हो गया था, जिस वजह से मलिंडा कई रात घर पर लेट आती थी। फिर अगले दिन वीक अपने दोस्त के साथ रिक्की को देखने जाता है और वहां पर वो अपने दोस्त को भी रिक्की और मिलिंडा के अफेयर के बारे में बता देता है। अब वीक रिक्की और मलिंडा को साथ में इमेजिन करने लगता है, जिससे वो बहुत परेशान हो जाता है। फिर एक दिन मिलिंडा पूरी रात घर पर नहीं आती। फिर अगली सुबह वो मलिंडा से पूछता है कि तुमने तीन हजार डॉलर रिकी को क्यों दिए, तो इस पर मिलिंडा उसे कोई जवाब नहीं देती। इसके बाद वीक उसे पूछता है कि तुम रात भर कहाँ थी, तो मेलिंडा उसे बताती है कि मैं रिकी के साथ थी, हम दोनों रात भर एंजॉय कर रहे थे और उसने मेरी बॉडी पर निशान भी छोड़ा था। इस पर वीक उसे कहता है कि हमारी एक बेटी भी है, पर मेलिंडा वीक को कहती है कि वो तुम्हारी चॉइस थी। फिर मेलिंडा वहां से चली जाती है। अब ऐसे ही कुछ दिन बीतने के बाद हम देखते हैं कि एक पार्टी में सभी लोग काफी एंजॉय कर रहे थे, जहां पर रिकी भी था और मेलिंडा उसे पियानो बजाने के लिए कहती है। अब ये सब देखकर विक को बहुत बुरा लग रहा था, पर तभी मेलिंडा उसके पास आती है और उसे अच्छा फील कराने की कोशिश करती है। इसके बाद मेलिंडा रिक को विक के बारे में बताती है। अब रात को विक मेलिंडा को ढूंढने की कोशिश करता है, पर वो उसे वहां कहीं नहीं मिलती। फिर थोड़ी देर बाद वो देखता है कि वो दोनों रूम के अंदर एंजॉय कर रहे थे। ये सब देखने के बाद वीक बाहर आकर बैठ जाता है। फिर थोड़ी देर बाद रिक और मेलिंडा भी वहां पर आते हैं। वहां मेलिंडा रिक को देखकर तोता भिड़ाने वाली होती है कि तभी वो विक को देखकर रुक जाती है। फिर वहां अचानक बारिश होने लगती है। सब लोग भागकर रूम में चले जाते हैं। अब वहां पर विक और रिक्की अकेले होते हैं।
और ऊपर से उसका दोस्त लियोनल भी उन दोनों को देख रहा होता है। अब वहां मेलिंडा को रिकी कहीं मिल नहीं रहा था और फिर जब वो खिड़की से बाहर देखती है तो वहां पर रिकी की डेड बॉडी पूल में तैर रही होती है। इसके बाद सभी लोग भागते हुए बाहर जाते हैं और बॉडी को पूल से बाहर निकालते हैं, पर बहुत कोशिशों के बाद भी वो बच नहीं पाता। फिर थोड़ी देर बाद वहां पर पुलिस आती है और उनसे पूछती कि आखिरी बार रिकी के साथ कौन था। इस पर मिलिंडा गुस्से में उन्हें बताती है कि विक ने ही उसे मार डाला है। फिर पुलिस वीक को अपने पास बुलाती है और उसे कहती है कि तुम्हारी वाइफ और रिक्की का अफेयर चल रहा था, क्या तुम्हें इस बारे में पता है? वीक कहता कि मुझे पता है और मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर पुलिस उसे पूछती है तुमने रिक्की का मर्डर किया है, जिस पर वीक मना करता है। वही मलिंडा घर आते वक्त बहुत रोती है क्योंकि उसे पता था कि रिक्की को विक ने ही मारा है। घर आने के बाद विक मेलिंडा से पूछता है कि क्या तुम्हें डिवोर्स चाहिए, तो मेलिंडा उसे मना करती है। वीक उसे कहता है कि तुम्हें पता है कि मैंने ही रिक को मारा है, पर इस पर मलिंडा उसे कहती है कि तुमने उसे मेरे लिए मारा है, मतलब तुम उससे बहुत प्यार करते हो। अब हम देखते हैं कि अगले दिन साइकिलिंग के वक्त वीक एक कार को नोटिस करता है जो उसका पीछा कर रही थी। इसके बाद विक जब अपनी बेटी को स्कूल छोड़ने जाता है तभी वहां पर उसे एक फ्रेंड मिलती है और उसे बताती है कि मेरा हस्बैंड और तुम्हारी वाइफ मिलने लगे हैं और उन्हें शक है कि तुमने ही मर्डर किया है और इसको प्रूफ करने के लिए वो दोनों साथ में कुछ कर रहे हैं। इस पर वीक बताता है कि कल तुम अपने हस्बैंड को लेकर मेरे घर पर आना और मैं उससे इस बारे में बात करूंगा। इसके बाद जैकी और लियोनेल विक के घर पर डिनर के लिए आते हैं और खाना खाने के बाद विक लियोनल को बताता है कि प्लीज तुम किसी को मत बताना कि रिकी का मर्डर मैंने ही किया है। लियोनल उसे कहता है कि मैंने ये भी सुना है कि अपनी वाइफ के पहले बॉयफ्रेंड को भी मार डाला था, पर इस पर वीक उसे कुछ भी जवाब नहीं देता। फिर अगले दिन सड़क पर जाते हुए वीक वही कार देखता है जो पहले उसका पीछा कर रही थी। विक जब उस कार के ओनर को ढूंढता है तो वो एक आदमी को देखता है जो मलिंडा के साथ बैठा हुआ था। फिर वीक सीधा मेलिंडा के पास जाकर बैठता है और उसे पूछता है कि ये आदमी कौन है। मलिंडा उस आदमी को एक थेरेपिस्ट बताती है। फिर कुछ देर तक बातें करने के बाद विक वहां से जाने लगता है तो वो उस आदमी से उसका कार्ड मांगता है, पर उस आदमी के पास कोई भी कार्ड नहीं होता, जिससे वीक समझ जाता है कि वो आदमी एक डिटेक्टिव है जिसे मेलिंडा एंड लियोनल ने उसके पीछे लगाया है। फिर कुछ दिनों बाद विक मेलिंडा को एक और लड़के के साथ देखता है जिसका नाम निक होता है, जो काफी रिच है। अब वो दोनों जहां पर जाते हैं वीक उनका पीछा करने लगता है। फिर रात को जब मलिंडा निक से फोन पर बात कर रही थी तो विक छुपकर उनकी बातें सुनने लगता है। उनकी बातों से विक को पता चलता है कि मेलिंडा और निक साथ में ब्राजील जाने का प्लान बना रहे हैं। मलिंडा अपने साथ अपनी बेटी को भी ले जाने वाली है और फिर वो निक के साथ हमेशा के लिए वहीं पर रहेंगी। अब एक दिन मलिंडा निक को अपने घर बुलाती है और वहां पर कुछ देर तक बातें करने के बाद मलिंडा निक को अपने साथ ऊपर ले जाती है और फिर वो दोनों विक के सामने तोता भिड़ाने लगते हैं। फिर कुछ दिनों बाद वीक निक से मिलता है और उसको कहता है कि मलिंडा तुम्हें कॉल करने की कोशिश कर रही थी और हम तुम्हें कंस्ट्रक्शन साइट दिखाना चाहते हैं। वीक अब निक की गाड़ी में बैठकर उसके साथ जाने लगता है। रास्ते में विक्की उसे पूछता है कि तुमने मलिंडा के साथ ब्रेकअप क्यों किया, तो निक बताता है कि मुझे कुछ याद नहीं है। निक बहुत तेज गाड़ी चला रहा था जिससे निक डरने लगता है।
निक मलिंडा को कॉल करने की कोशिश करता है, पर वो लोग जंगलों के बीच में थे जिस वजह से उसके फोन में सिग्नल नहीं आ रहा था। इसके बाद वीक एक जगह पर गाड़ी रोकता है और वो निक को कहता है कि मैं और मलिंडा यहाँ पर आते रहते हैं। इसके बाद वो एक पत्थर उठाकर निक को मारता है और फिर वो नीचे गिरा देता है, जिससे उसकी वहीं पर मौत हो जाती है। फिर वही पास में एक झरना था जिसमें वो निक को डूबा देता है। विक उसके पॉकेट में से सभी चीजें निकाल लेता है ताकि कोई भी उसे पहचान ना पाए। इसके बाद वो घर आता है और खुशी खुशी वो अपनी बेटी के साथ सेलिब्रेट करता है। तभी वहां पर मलिंडा आती है और वो विक को कहती है कि कल हम सब साथ में पिकनिक पे जाएंगे। फिर अगले दिन जब सभी पिकनिक पर जाते हैं तो वीक वहां पर देखता है कि उसकी बेटी वही झरने के पास जा रही थी जहां पर उसने निक को मारा था। विक वहां पर आकर उसे रोकता है, पर तभी उसकी नजर निक की बॉडी पर पड़ती है जो पानी के ऊपर तैर रही थी। अब वो किसी भी तरह उसकी बॉडी को ठिकाने लगाना था, इसलिए वो अगले दिन साइकिल लेकर वापस उसी जगह जाता है। वहीं मेलिंडा जब वीक को ढूंढ रही थी तभी उसे विक के सामान में निक का वॉलेट मिलता है, जिसको देखकर वो समझ जाती है कि वीक ने उसे भी मार डाला है। अब मेलिंडा इससे काफी सैड हो जाती है और वो अपने सामान को पैक करने लगती है। वहीं दूसरी तरफ यहाँ वीक उस निक की बॉडी को एक डंडे से डुबाने की कोशिश करता है, पर तभी वहां पर उसे ऐसा करते हुए वीक का दोस्त देख लेता है। अब निक की बॉडी देखकर वो वहां से डरकर भागने लगता है और तभी वीक उसे पकड़ने उसके पीछे जाता है। वीक शॉर्टकट लेकर डायरेक्ट उसकी कार के आगे आ जाता है और विक को बचाने के चक्कर में उसके दोस्त लियोनल का बैलेंस बिगड़ता है, उसकी कार सीधा जाकर खाई में गिर जाती है। अब उसके बाद वीक अपनी साइकिल लेकर घर आ जाता है और यहाँ से ही फिल्म की शुरुआत करी थी। वहाँ मेलिंडा बैठी हुई थी। वीक उसे कहता है क्या हुआ, तो मेलिंडा उसे कुछ जवाब नहीं देती। अब मेलिंडा भी वीक को बचाने के लिए निक के I D और वॉलेट को जला देती है। मेलिंडा को पता चला कि वीक उसके बॉयफ्रेंड्स का मर्डर कर रहा है, तो उसे अच्छा लगता है कि वीक उसे इतना प्यार करता है। उसके बाद दोनों साथ रहने लगते हैं और यहीं पर इस स्टोरी का एंड होता है। दोस्तों, अगली वीडियो कौन सी फिल्म के बारे में चाहिए आपकी राय कमेंट में जरूर बताइए। Like, share and subscribe.